Hello my dear friends and scholars, welcome back to all of you once again to your own channel Aanand The Law Concept ATLC. Friends, आज हम एक और UGC NET LAW paper का टॉपिक FAMILY LAW CASES. जी हाँ, FAMILY LAW में जितने भी केसेस आपके UGC NET में पूछे जाते हैं उनका एक समराइज्ड फॉर्म, अगर आप इसको कंठस्थ कर लेते हैं तो यकीन मानिए इसके बाहर से केस लॉज आपको नहीं मिलने वाले, और जो मिलेंगे भी उनको आप इनके आधार पर गेस कर सकते हैं। तो without any wasting time let's start. जो पहली स्लाइड है आपके सामने उसमें जो पहला है uniform civil code. Uniform civil code को लेकर के UGC NET में केवल चार ऐसे केस लॉज हैं जिनको बार बार रिपीटेशन पे पूछा जा रहा है, जैसे Shah Bano versus Union of India 1985, Sarla Mudgal versus Union of India, John Vallimath versus Union of India, Jordan Denede versus S S Chopra. तो अगर इनमें से कोई भी मैचिंग में मिल जाता है या फला केस करके पूछ लेता है ये किससे रिलेटेड है, डिजर्शन, क्रूअल्टी या फिर किसी भी प्रकार से, तो आपको यूनिफॉर्म सिविल कोड को सही आंसर मान के टिक करना है। दूसरा है in the absence of Hindu law application of principles of justice, equity and good conscience. ये स्टेटमेंट फॉर्म का क्वेश्चन आता है जिसमें ये कहता है कि अगर हिंदू LAW किसी पॉइंट पर एब्सेंट है तो वहां पर किन चीज़ों को अप्लाई किया जाएगा। तो ये जनरली गुरुनाथ वर्सेस कमलाबाई के केस में निर्धारित किया गया था कि वहां पे justice, equity and good conscience के प्रिंसिपल्स को हम अप्लाई करेंगे। एक चीज़ और, क्रूअल्टी से रिलेटेड कितने सारे केसेस हैं, तो इसमें भी आपको मेनली तीन केस के नाम याद रखने हैं। एक है विश्वनाथ अग्रवाल वर्सेस सरला, कहीं कहीं विश्वनाथ वर्सेस सरला लिखा हुआ मिल सकता है, अग्रवाल ज़रूरी नहीं है कि आपको सरनेम मिले ही मिले। दूसरा है Nijwahana versus Nijwahana, Russell versus Russell. ये तीन केसेस आपको हर हाल में याद रखना है। एक और केस सतपदी को लेकर के, अगर आपको सतपदी, it is one one of the essential ceremonies of a marriage, तो अगर सतपदी से रिलेटेड कोई केस आपको UGC NET में मिलता है तो वो है विष्णु प्रकाश वर्सेस शीला देवी का केस। जी हाँ। Next one is a desertion, desertion Geeta Muglani versus Jagdish. ये केस इंपॉर्टेंट रखिएगा, डिजर्शन में मैक्सिमम टाइम यही एक केस है जो आपको रिपीटेड फॉर्म में मिलता है। देखिए मेरी बात तो बिल्कुल भरोसा मत कीजिएगा, अगर आप एक अच्छे एस्पिरेंट हैं UGC NET के, खासकर LAW विषय से, तो आप एक चीज़ देखेंगे कि ये आप 10 साल 20 साल के पेपर एनालिसिस कीजिएगा, 10 से 15 साल के, उसमें आपको यही केस लॉज मिलेंगे और ये पिछले कई सालों से रिपीटेड है। अगेन मैं कह रहा हूँ, क्वेश्चन पेपर उठाइएगा, सॉल्ड अनसॉल्ड कुछ भी उठाइएगा, मेरी बात पर तो बिल्कुल भरोसा करिए ही मत, सीधे आप फैक्ट देखिए। अगर मैं सही कह रहा हूं तो कमेंट बॉक्स में मेंशन और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। Next one is a divorce by mutual consent. इस पर मनीष गोयल वर्सेस रोहिणी गोयल और अशोक हुरा वर्सेस रूपक हुरा का केस मिलता है, जिसमें अशोक हुरा वर्सेस रूपा हुरा केस जो है ये आपको बहुत बार मिलेगा, ठीक है।
नेक्स्ट स्लाइड की तरफ मूव करते हैं। डाउरी से related case Hussain Ara versus Zubeda Begum, इस केस को हाईलाइटेड मान लीजिए, जहां डाउरी मेंशन आया वहां हुसैन आरा, तो कुछ नहीं तो पहला नेम याद कर लीजिएगा। MAINTENANCE से related Daniel Latifi versus Union of India का केस हाईलाइटेड केस है, ठीक है, मामूली केस नहीं है, हाईलाइटेड केस है। आज भी हम लोग हाई कोर्ट में खड़े होते हैं तो इस केस का जिक्र जरूर होता है। खैर, बाइगेमी से अगर कोई रिलेटेड केस आपको मिलेगा जो फेमस, वो Lily Thomas versus Union of India का केस मिलेगा। Section 9 restitution of conjugal rights, एक महत्वपूर्ण section of the Hindu Marriage Act, जिसमें एनी ऑफ the partner आपके साथ रहने से बिना किसी रीजनेबल कॉज के मना कर देता है, तो आपका शादी के बाद ये राइट होता है कि आपको फिजिकल इंटरकोर्स वगैरह, कंजुगल राइट्स वगैरह प्रोवाइड किए जाएं। एक चीज़ और, जब मैंने सेक्शन पढ़ाया है आपको हिंदू LAW में, जिन लोगों ने पढ़ा है, तो उसमें केवल सेक्स या कोहिबिटेशन ही आपका कंजुगल राइट्स नहीं होता। कंजुगल राइट्स के तहत एक छत के नीचे रहना, मेंटल सेटिस्फेक्शन अपने पार्टनर के साथ रहना, हम बिस्तर भी होना, ये सब कुछ कंजुगल राइट्स के तहत आता है, ना केवल फिजिकल इंटरकोर्स, ठीक है। तो हरविंदर कौर वर्सेस हरमंदर सिंह, ये इससे रिलेटेड केस है। और वो केस जिसमें इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित किया गया था, याद रखिएगा सेक्शन 9 को अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इसकी संवैधानिकता को चैलेंज किया गया था, तो वो केस था T Saritha versus T Venkata Subbaiah का केस था। और जिसमें इसको कॉन्स्टिट्यूशनल घोषित किया गया, ये भी जानिएगा, सरोज रानी वर्सेस सुदर्शन कुमार का केस। तो दोनों याद रखिएगा, किसमें अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित किया गया? टी सरिथा। किसमें कॉन्स्टिट्यूशनल बोला गया? सरोज रानी का केस। फिर से कह रहा हूं, सुबह शाम अगरबत्ती इन्हीं केसेस LAW की जलाइएगा। नेक्स्ट, डिसर्शन, मेंटल क्रूअल्टी कहीं कहीं लिखा हुआ मिल सकता है आपको। अगर आप किसी को डिजर्ट करते हैं, उसका बिल्कुल ध्यान नहीं रखते, टेक केयर नहीं करते हैं, तो यह है दास्तान वर्सेस दास्तान का केस, ठीक है। एक चीज और मुस्लिम LAW से, Qazi is not necessary at the time of marriage ceremony. Supreme Court ने कहा था कि मुस्लिम मैरिज में काजी का होना is not essential, is not necessary. ये किस केस में कहा गया है? गाजी आ, Kazi Mahmood Nizamuddin Hussain versus state of Andhra Pradesh के केस में कहा गया था, तो ये ध्यान रखिएगा। Next slide, dowry is a sale price of a women. Supreme Court कह रहा है, कोटेशन ध्यान रखिएगा कि डाउरी जो है, डावर जो है वो sale price of a women है। ये अब्दुल कादिर के केस में कहा गया है। Triple talaq would be treated as a single talaq and not a valid talaq, ये भी SUPREME कोर्ट ने कहा। या फिर तलाक बिद्दत एक वैलिड तलाक नहीं है, ये भी किस केस में कहा गया? Shamina Ara versus state of Andhra Pradesh के यूपी के केस में बोला गया था। तीसरा पॉइंट है मुस्लिम डाइवोर्स वुमेन MAINTENANCE, बहुत famous case, Daniel Latifi versus Union of India, अभी पहले ही पढ़ाया। अगर इस नाम से भी पूछता है Muslim divorce women maintenance case, तो आपको ध्यान रखना है डैनियल लतीफी का ही केस आएगा, ठीक है।
आपको वो एरा याद होगा जिसमें मुस्लिम वुमेन को डिस्क्रिशन दे दिया गया था कि आप 125 में सीआरपीसी की धारा में जाना चाहोगे या पर्सनल LAW में MAINTENANCE लेना चाहोगे। इद्दत की पीरियड तक, ध्यान दीजिएगा, इद्दत की पीरियड तक MAINTENANCE अलाउड था under the Muslim personal laws, लेकिन सेक्शन 125 में आपको लाइफ टाइम जब तक आप रीमैरी नहीं कर लेते तब तक आपको मिलने वाला है। तो ये क्लैश याद होगा, बताया था सरकार किसकी थी, ये सब कुछ आपको बताया है। बहरहाल next point is marriage of all person citizen of India belonging to various religion should be made compulsory registered. Supreme Court कह रहा है कि किसी भी धर्म के हो, किसी भी समुदाय के हो, आपकी मैरिज का रजिस्ट्रेशन कंपलसरी कर देना चाहिए। किस केस में कहा था? सीमा वर्सेस अश्वनी कुमार सन 2006 में ही बोल चुका है, ठीक है। Next point is cohabitation led to presumption that person living as a husband and wife. अगर आप एक आ, क्या कहते हैं कोहिबिटेट करके साथ में रह रहे हैं मेल एंड फीमेल, तो SUPREME COURT ये प्रिजम्पशन लेकर के चलेगा किस बात का, कि आप एक हस्बैंड और एक वैलिड वाइफ का सिनेरियो जी रहे हैं। ये किस केस में कहा गया था? बाला सुब्रमण्यम वर्सेस सुरट्टैया के केस में कहा गया है। स्क्रीनशॉट या लिख लीजिएगा कहीं पे इसको, ठीक है। Next, wife of a void marriage is also entitled to maintenance. भाई साहब अगर आपकी मैरिज वाइड है तो भी जो आपकी वाइफ है MAINTENANCE का हक है उसको। SUPREME COURT ने किस केस में कहा था? चांद धवन वर्सेस जवाहरलाल धवन 1993 में बोला है। तो ये वो इंपॉर्टेंट केस लॉज है आपके UGC NET के FAMILY LAW के, जिनको आपको रट लेना है। क्यों? क्योंकि इसके बाहर कुछ नहीं आएगा, मैचिंग में आएगा, स्टेटमेंट में आएगा, असर्शन रीजनिंग में आएगा, तो आपको ये ध्यान रखना है। Thank you for watching this, all the best, good day.